एक ऐसी कैटेगरी ऑफ कस्टमर्स है जिससे हर क्रेडिट कार्ड कंपनी और हर बैंक नफरत करता है। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये वो कस्टमर्स होंगे ऑब्वियसली जो अपना बिल कभी टाइम से नहीं देते हैं, तो आप बिल्कुल ही गलत सोच रहे हैं, क्योंकि इनफैक्ट ये वो कस्टमर्स हैं जो अपना बिल तो हमेशा टाइम पे देते ही हैं, पर साथ में जो रिवॉर्ड सिस्टम है क्रेडिट कार्ड का वो भी पूरी तरह यूज़ करते हैं। ऑब्वियस है, जायज़ है, क्योंकि सिंस इन कस्टमर्स पे सबसे कम प्रॉफिटेबिलिटी होती है तो बैंक्स सबसे नापसंद करते हैं इन कस्टमर्स को। पर वो सबसे कम प्रॉफिटेबिलिटी इसलिए होती है क्योंकि जो बेनिफिट्स हैं वो आपके लिए सबसे ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप इस तरह के कस्टमर हैं तो आप अपने क्रेडिट कार्ड से कई बेनिफिट्स पा सकते हैं और काफ़ी अच्छी सेविंग कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम समझेंगे कि ऐसे कौन से क्रेडिट कार्ड हैं लीडिंग बैंक्स के द्वारा ऑफर्ड India में जो बेस्ट रिवॉर्ड सिस्टम देते हैं आपके परचेजेस पे। अब ऑब्वियसली बहुत सारे क्रेडिट कार्ड कंपनीज हैं जो India में कार्ड्स ऑफर करती हैं, पर सबको एक ही वीडियो में कवर करना पॉसिबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, एक मल्टी सीरीज वीडियो बनाएंगे और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉप थ्री बैंक्स जो प्राइवेट सेक्टर में हैं। ये हैं Axis bank, ICICI bank और HDFC bank, और जानेंगे इनमें कौन से ऐसे कार्ड्स हैं जो बेस्ट रिवॉर्ड सिस्टम देते हैं या बेस्ट रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम है जिन कार्ड्स का। हम बाकी चीज़ों को कंसिडर नहीं करेंगे और सिर्फ इसी एस्पेक्ट पे फोकस करेंगे। तो चलिए देखते हैं और जानते हैं कौन से हैं वो कार्ड्स। तो सबसे पहले देखते हैं India के सबसे बड़े प्राइवेट लेंडर HDFC के कौन से हैं वो कार्ड्स जो सबसे अच्छा रिवॉर्ड रेट देते हैं। अच्छा, इसमें तीन कार्ड्स हैं जिनकी मैं बात करना चाहूँगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं, सबसे सुपर प्रीमियम कार्ड्स हैं जो इनके, वो है HDFC Diners Black और HDFC Infinia। अब इन दोनों ही कार्ड्स पे अगर आप कोई भी परचेज कर रहे हैं तो आपको मिलता है फ्लैट 3.3% का रिवॉर्ड रेट। एसेंशियली आपको मिलते हैं पाँच point on every purchase of one fifty rupees which is equal to three point three percent. और सबसे अच्छी बात है कि ये जो 3.3% रिवॉर्ड्स हैं या जो रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं, ये आप वन टू वन की रेशो में स्वैप कर सकते हैं करेंसी के साथ अगर आप कोई फ्लाइट खरीद रहे हैं या फिर कोई होटल बुक करवा रहे हैं। तो मान लीजिए अगर आपके पास हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं जो आपने अक्रू किए हैं, और अगर आप HDFC के स्मार्ट बाय पोर्टल पे जाएं तो वहाँ पे अगर आप ये रिवॉर्ड पॉइंट्स यूज़ करें तो एक रुपये के बराबर ही होगा एक रिवॉर्ड पॉइंट। तो जो नेट इफेक्टिव रिवॉर्ड रेट आता है वो आता है 3.3%। पर इसकी एक और ख़ास बात है कि इन दोनों ही कार्ड में एक एक्सेलरेटेड रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम भी होता है, जिसमें अगर आप स्मार्ट बाय जो कि HDFC का एक पोर्टल है वहां से कुछ खरीदें तो आपको 3.3 नहीं 33% पॉइंट्स मिलेंगे। जी हाँ, अनबिलीवेबल साउंड करता है पर सच है। हाँ, यहाँ पे कैच ये है कि एक तो सबसे पहले जो रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं वो आपको इस वैल्यू पे तभी मिलते हैं अगर आप कोई फ्लाइट या होटल करवा रहे हैं, और कोई तरीका नहीं है इस one point one, one to one की मैपिंग पे इन पॉइंट्स को यूटिलाइज करने का। और दूसरी बात यह है कि ये जो एक्सेलरेटेड रिवॉर्ड प्रोग्राम है जो 33% मैंने बताया, इसकी भी एक लिमिट होती है। Diners Black में ये 7500 पॉइंट्स पर मंथ है और Infinia में ये 15,000 पर मंथ तक ही वैलिड होता है।
पर जो थ्री पॉइंट थ्री परसेंट है वो तो आपको अनलिमिटेड परचेज जितना भी आप महीने में कर रहे हैं उस पर मिलेंगे ही मिलेंगे। तो उस हिसाब से काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड सिस्टम है इन दोनों ही कार्ड्स का। और तो एक पॉइंट है जो दोनों ही कार्ड के फेवर में नहीं चलता है, वो ये है कि जो इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो काफ़ी स्ट्रिक्ट है। अगर मैं Diners Black की बात करूँ तो इसमें आपको लगभग ट्वेंटी वन लैक्स का आईटीआर होना चाहिए पिछले साल में, या वन पॉइंट सेवन फाइव लाख की एनुअल मंथली सैलरी होनी चाहिए। और Infinia में ये ही जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो है या तो फोर्टी लाख आईटीआर या फिर चार लाख सैलरी पर मंथ। तो थोड़ा मुश्किल है और काफ़ी आउट ऑफ रीच है मोस्ट ऑफ अस के लिए। तो ऐसे में हम बात करते हैं HDFC के अगले credit card की, जो है HDFC Diners Club Privilege। ये एक थोड़ा स्लाइटली लोअर टियर कार्ड है जिसमें आपकी जो मंथली सैलरी है वो शायद सत्तर हज़ार या सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ अगर आपकी सैलरी है तो आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल हैं। अब लोअर टियर कार्ड है तो थोड़ा रिवॉर्ड सिस्टम भी इसका इतना अच्छा नहीं है जितना Infinia या Diners Black का है। इसमें आपको on every one fifty rupees spend आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, तो इफेक्टिवली रेट हो गया टू पॉइंट सिक्स परसेंट का। पर इसमें जो एक चीज़ है वो ये है कि अनलाइक Diners Black और Infinia, यहाँ पे one reward point is only equal to point five rupees जब आप होटल या फ्लाइट करवा रहे हैं स्मार्ट बाय के पोर्टल से। तो जो नेट इफेक्टिव रेट आता है वो आता है at the end of the day one point three percent. बहुत अच्छा रिवॉर्ड रेट नहीं है, पर इसमें भी अच्छी बात यह है कि इसमें भी टेन एक्स वाली जो प्रोग्राम की मैंने बात की थी कुछ देर पहले वो यहाँ पे भी एलिजिबल है। और अगर आप स्मार्ट बाय पे कुछ इस कार्ड के थ्रू खरीदें तो आपको नेट जो रिटर्न रेट मिलता है वो थर्टीन परसेंट हो जाता है, जो कि अगेन मेरे ख्याल से कोई भी और बैंक अभी ऑफर नहीं कर रहा है। तो ये तीनों ही जो कार्ड हैं ये बेस्ट माने जा सकते हैं रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम के हिसाब से, not just HDFC bank में, बट सारा अगर मैं पूरे India का मार्केट देखूँ तो भी ये सबसे अच्छे कार्ड्स हैं। चलिए अब बात करते हैं ICICI के credit cards की। इसमें दो कार्ड है जो मुझे काफ़ी अच्छे लगे, कुछ और कार्ड्स यहाँ पर मैं इग्नोर कर रहा हूँ क्योंकि हम फोकस सिर्फ बेस्ट कार्ड्स पर कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो है इनका Amazon credit card जो ICICI के साथ पार्टनरशिप में अमेजोन ने लॉन्च किया है। अब इसमें अच्छी बात यह है कि आपको एक तो जो एलिजिबिलिटी है कोई बहुत स्ट्रिक्ट एलिजिबिलिटी नहीं है, काफ़ी लोगों को मिलता है ये और कोई बहुत हाई सैलरी क्राइटेरिया इसमें नहीं रहता है। दूसरी बात है कि इसका जो रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम है आपको सीधे कैश बैक देता है रादर देन रिवॉर्ड पॉइंट जो आप फ्लाइट्स वगैरह में खरीदें, तो डायरेक्ट मनी सेविंग है इस कार्ड के थ्रू। तो अब अगर मैं इसके रिवॉर्ड पॉइंट की बात करूँ, सिस्टम की बात करूँ, तो यहाँ पे अगर आप अमेजोन पे प्राइम मेंबर हैं और कुछ भी इस कार्ड के थ्रू खरीद रहे हैं तो आपको सीधे फ्लैट फाइव परसेंट कैशबैक मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न माना जा सकता है सीधे पाँच परसेंट का। अगर आप अमेजोन मेंबर प्राइम मेंबर नहीं हैं तो आपको तीन परसेंट का कैशबैक मिलता है, पर I would strongly advise कि सिर्फ हज़ार रुपये पर ईयर का इसकी फ़ी है सेंस कि आप अमेजोन प्राइम की मेंबरशिप ले। अगर आप ये कार्ड यूज़ करने वाले हैं और काफ़ी सिग्निफिकेंटली यूज़ करने वाले हैं तो बेस्ट है कि आप इस पर प्राइम की मेंबरशिप लेके पाँच परसेंट का कैशबैक पाएँ।
अच्छा, अब इसमें ऐसा भी है कि अगर आप अमेज़ॉन पे से कहीं भी पेमेंट कर रहे हैं, अमेज़ॉन पे कई जगह चलता है, स्विगी पे चलता है, आ, कहीं और जगह भी मैंने देखा है काफ़ी चलता है, तो अगर आप अमेज़ॉन पे से कुछ पे कर रहे हैं और उसमें आप ये कार्ड यूज़ करें तो आपको वहाँ पे भी दो परसेंट का सीधे कैशबैक मिल रहा है। तो नॉट जस्ट एनीथिंग जो आप अमेज़न पे खरीद रहे हैं, पर ये सारे परचेजेस भी कर रहे हैं, वहाँ पे भी आपको सीधे दो परसेंट का कैशबैक मिल रहा है, तो उस हिसाब से भी काफ़ी अच्छा है। तो अगला कार्ड जो है ICICI का वो है ICICI का Sapphiro कार्ड। ये आता है वीज़ा और अमेरिकन एक्सप्रेस दोनों में ही, पर हम अभी वीज़ा के साथ चलते हैं क्योंकि अमेरिकन एक्सप्रेस ऑब्वियसली हर जगह चलता नहीं है और लोग प्रेफर नहीं करते हैं लेना। तो इसका जो रिवॉर्ड सिस्टम है वो कुछ इस तरह का है कि यहाँ पे अगर आप कुछ भी सौ रुपये का परचेज कर रहे हैं तो आपको उसके दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, तो इफेक्टिवली two percent reward rate. और यही चीज़ अगर आप इंटरनेशनल स्पेंड पे कर रहे हैं तो आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। और जो रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं वो इस तरह से हैं कि अगर आप उसे यूज़ करें तो आप वाउचर्स खरीद सकते हैं डिफरेंट ब्रांड्स के, Flipkart, Amazon, Croma, Pizza Hut, बहुत सारे हैं और वहाँ पे अलग अलग टीयर में हैं। तो सबसे जो अच्छा लगा मुझे रिवॉर्ड प्रोग्राम में बड़े परचेजेस के लिए वो है क्रोमा। वहाँ पे आपको तेरह सौ पॉइंट्स देने पड़ते हैं हज़ार रुपये के क्रोमा वाउचर के लिए। अमेज़न में शायद ये फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट्स है, तो थोड़ा कम एफिशिएंट है। तो उस हिसाब से अगर मैं देखूँ तो बेस्ट जो आपको इस पर रिटर्न रेट मिल सकता है वो है one point five three percent on domestic purchases. बहुत अच्छा नहीं है, तो काफ़ी और कार्ड्स हैं जिससे बेटर रिवॉर्ड प्रोग्राम देते हैं, पर एक और कैवियट है इसमें कि मान लीजिए अगर आपने एक साल में चार लाख रुपए का स्पेंड कर दिया तो आपको चार हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स एडिशनल फ्री मिलेंगे। और साथ ही चार लाख के ऊपर जितना भी आप for every one lakh that you spend आपको दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स ऐड किए जाएंगे up to a maximum of twenty thousand reward points in a calendar year. तो उस हिसाब से मान लीजिए अगर आप चार लाख रुपए का, सिर्फ चार लाख रुपए का स्पेंड कर रहे हैं एक साल में, तो आपको मिलेंगे आठ हज़ार पॉइंट्स जो चार लाख रुपए खर्चने पे मिल रहे हैं और चार हज़ार के ये बोनस पॉइंट्स, तो बारह हज़ार points on a spend of four lakh rupees. अगर मैं इसका इफेक्टिव रिटर्न रेट निकालूं तो वो आता है two point five three percent. मान लीजिए अगर आप ये सारा ही क्रोमा के वाउचर्स खरीदने में यूज़ करते हैं तो उससे आपको जो रिवॉर्ड रेट मिलता है नेट I N R के टर्म्स में वो है two point five three percent. Again बहुत अच्छा नहीं है और गिवन that Sapphiro भी एक प्रीमियम कार्ड है, इतनी आसानी से मिलता नहीं है, तो थोड़ा मुझे डिसअपॉइंटिंग लगा, पर ये 2.53% का है और ऑफकोर्स इसमें और भी बेनिफिट्स हैं जो हम इस वीडियो में नहीं डिस्कस कर रहे रिवॉर्ड पॉइंट्स के अलावा, पर वो एक कंसिडरेशन है। तो उस हिसाब से अगर मैं प्योरली रिवॉर्ड पॉइंट्स के हिसाब से देखूँ तो मुझे ICICI में जो इनका अमेज़न वाला कार्ड है वो काफ़ी बेटर लगा। ऑल्दो एक कैविएट जो मैंने शुरू में बताया था वो ये है कि ये कार्ड दोनों एमेक्स और वीज़ा में ऑफर किया जाता है। वाइल आपको जो वीज़ा वाला कार्ड है उसमें दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं on every hundred rupees spent. Amex में ये ही सिस्टम थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट है और आपको तीन रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं on every hundred rupees spent. बाकी सारी चीज़ें सेम है, रिवॉर्ड पॉइंट्स जब आप वाउचर्स खरीदें वो जो रेशो है वो भी सेम है, बस ये एक थोड़ा सा फर्क है कि आपको फिफ्टी परसेंट ज़्यादा रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं अगर आप एमेक्स वाले उसके कार्ड के लिए ऑप्ट करें। पर जैसे मैंने बताया कि एमेक्स हर जगह चलता नहीं है तो ये थोड़ा एक इशू रहता है। तो फाइनल बैंक जो हमारा आज की लिस्ट में है वो है Axis Bank और यहाँ पे चार कार्ड्स हैं जो मुझे काफ़ी अच्छे लगे। तो सबसे पहले में इसे देखते हैं, जो मेरा फेवरेट कार्ड है यहाँ पे वो है Axis Bank का फ्लिपकार्ट कार्ड। ये फ्लिपकार्ट के साथ कोलैबोरेशन में Axis Bank ने निकाला है और यहाँ पे सिमिलर टू ICICI का जैसे अमेज़न वाला कार्ड था, यहाँ पे अगर आप फ्लिपकार्ट पे कुछ भी खरीद रहे हैं या मिंत्रा पे कुछ भी खरीद रहे हैं तो आपको सीधे पाँच परसेंट कैशबैक मिलता है और इस पर कोई लिमिट नहीं है, जितना मर्जी आप शॉपिंग कीजिए आपको पाँच परसेंट कैशबैक अगले महीने की स्टेटमेंट में मिल जाएगा। तो ये ही नहीं है ऑल्दो इसके एडवांटेज, अगर आप स्विगी, ऊबर, पीवीआर या क्योरफिट इन चार ऐप्स पे भी आ, ये कार्ड यूज़ करें तो आपको चार परसेंट कैशबैक मिलता है, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा है क्योंकि काफ़ी ऐसी ऐप्स हैं जो हम काफ़ी यूज़ करते हैं। तो उस हिसाब से मेरे को ये काफ़ी अच्छा कार्ड लगता है। और फाइनली इसमें अगर आप इन दोनों कैटेगरीज के अलावा कहीं और भी स्पेंड कर रहे हैं तो आपको 1.5 परसेंट कैशबैक मिलता है। तो काफ़ी अच्छा कार्ड मैं मानूंगा रिवॉर्ड पॉइंट्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो। और अगर आप बहुत ज़्यादा ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या बहुत ज़्यादा खाना ऑर्डर करते हैं या ट्रैवल करते हैं ऊबर में, तो उस हिसाब से काफ़ी बेनिफिशियल कार्ड है। ऐसा ही सिमिलर एक Axis Bank ने एक और कार्ड निकाला है गूगल के साथ पार्टनरशिप में, जहाँ पे अगर आप गूगल पे पे कोई भी बिल्स दे रहे हैं या यूटिलिटीज़ की पेमेंट कर रहे हैं, मान लीजिए electricity, water, broadband, mobile recharge, इस तरह की चीज़ें, तो आपको सीधे पाँच परसेंट कैशबैक मिलता है। Again similar to Flipkart, no strings attached, और जितना मर्जी आप यूज़ करना चाहें एक महीने में कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप ये स्विगी, जोमेटो और ओला पे यूज़ कर रहे हैं तो आपको इसमें चार परसेंट कैशबैक मिलता है। अगेन काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड रेट है ये। और फाइनली अगर आप इन दोनों कैटेगरीज के अलावा कहीं भी स्पेंड कर रहे हैं तो आपको इस पर दो परसेंट कैशबैक मिलता है, जो कि अगेन काफ़ी इंप्रेसिव है इन इटसेल्फ। तो उस हिसाब से मुझे ये credit card काफ़ी अच्छा लगा। इसके अलावा Axis Bank के दो प्रीमियम कार्ड्स आते हैं, एक्सिस Signature और एक्सिस Magnus. अब अगर Signature की बात करूं तो यहाँ पे on every two hundred rupees spend आपको मिलते हैं टेन रिवॉर्ड पॉइंट्स और यही एक्सेलरेटेड प्रोग्राम है इसका एक। अगर आप इंटरनेशनल स्पेंड में कर रहे हैं ये तो आपको on every two hundred rupees spend मिलते हैं ट्वेंटी रिवॉर्ड पॉइंट्स।
और अगर मैं इसकी कन्वर्जन की बात करूं तो वैसे तो पाँच परसेंट रिवॉर्ड रेट है अगर हम सिर्फ रिवॉर्ड पॉइंट्स के पर्सपेक्टिव से देखें, पर अगर मैं बात करूं यहाँ पे इन रिवॉर्ड पॉइंट्स को अगर आपको एक्चुअल कैश में बदलना हो तो यूजुअली मैंने देखा है कि वन इस टू फाइव का रेशियो लगता है। कुछ भी अगर आप ऐसा ले रहे हैं जो आप एक्चुअली यूज़ कर पाएँ, जैसे अमेजोन वाउचर्स या फ्लाइट्स, तो पाँच हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स देने पड़ेंगे आपको एक हज़ार के अमेजोन वाउचर के लिए। तो उस हिसाब से जो net net finally reward points का रेट है वो आता है एक परसेंट, या अगर आप इंटरनेशनल स्पेंड कर रहे हैं दो परसेंट। बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है कि ये प्रीमियम कार्ड है, यहाँ पे सैलरी रिक्वायरमेंट लगभग नौ लाख रुपए पर साल है, तो उस हिसाब से कोई बहुत अच्छा कार्ड मुझे नहीं लगा ये। वैसे ही दूसरा एक और प्रीमियम कार्ड है, ये है एक्सिस Magnus. यहाँ पे जो रिवॉर्ड सिस्टम है वो इस तरह का है कि आपको हर दो सौ रुपये पे बारह रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, और अगर आप फ्लाइट से होटल बुकिंग करा रहे हैं मेक माई ट्रिप, गोआईबीबो या तरह इस तरह के प्लेटफॉर्म पे, तो ये ही आपको ट्वेंटी फोर रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं on every two hundred rupees spend. तो एक तरह से अगर मैं रिवॉर्ड रेट के पर्सपेक्टिव से देखूँ तो छः परसेंट या बारह परसेंट है, पर अगेन अगर मैं फाइनली इन्हें कन्वर्ट करूँ वाउचर्स में जो मैं एक्चुअल कैश यूज़ कर सकता हूँ, तो आइदर आपको 1.2 परसेंट रिवॉर्ड रेट मिलेगा या फिर आपको मिलेगा 2.4 अगर आप फ्लाइट्स वगैरह करा रहे हैं। तो अगेन बहुत इंप्रेसिव नहीं है। हमने देखा कि कई ऐसे कार्ड्स हैं जो इससे काफ़ी बेटर रिवॉर्ड रेट सिस्टम देते हैं या बेटर रिवॉर्ड्स देते हैं Axis बैंक में ही और Axis Bank के बाहर भी। तो अगर हमें कंक्लूड करना हो तो इन तीन बैंक्स में मुझे लगता है कि HDFC के जो credit card पे रिवॉर्ड सिस्टम है वैसा कोई रिवॉर्ड सिस्टम अभी India में नहीं है। अगर आप Infinia या Diners Black ले सकते हैं तो बहुत ही बढ़िया, अगर नहीं ले सकते तो डाइनर्स क्लब का जो दूसरा कार्ड है वो भी काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम है उनका, काफ़ी बढ़िया रिटर्न है उसमें तेरह परसेंट का। तो मैं तो डेफिनेटली उसके साथ जाना पसंद करूँगा। और अगर आप इसके अलावा देखें तो मुझे लगता है कि ICICI Amazon card या एक्सिस का जो Flipkart वाला कार्ड है वो काफ़ी अच्छे कार्ड्स हैं कंसिडर करने के लिए। और ऐसा नहीं है कि आप एक ही credit card रख सकते हैं, मान लीजिए आप कुछ स्पेंड Flipkart पे करते हैं, कुछ अमेजोन पे कर सकते हैं, तो ट्राई कीजिए आपके पास ICICI का कार्ड भी हो, आपके पास Flipkart के Axis Bank वाला कार्ड भी हो, तो हर तरह के कार्ड रखिए अगर आप रख सकते हैं, यूज़ कीजिए जहाँ पे जो बेस्ट कार्ड है वही यूज़ कीजिए उस जगह पे, और मेक श्योर कीजिए कि आपको मैक्सिमम रिवॉर्ड पॉइंट मिल रहे हैं। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई। अगली वीडियो में हम देखेंगे कुछ और बैंक के कार्ड जैसे R B L, Yes Bank, S B I और बाकी सारे। पर अभी के लिए अगर आपके कोई कमेंट्स हैं तो उन्हें ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़िए और हम कोशिश करेंगे कि उन्हें आंसर कर पाएँ। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching.